अब करनक के साथ होने वाला है बहुती बड़ा धोका जियां दोस्तों गैना ने जो भी जुल्म सहे हो लेकिन गरवालों को तो घर के अंदर ले आई हैं ताकि वो करनक पर नजर रख सके और अब आगे वो क्या कदम उठाने वाली है इसका असा वो सामना उसको फेस कर सके और सोलुशन निकाल सके तो भी कनक ने तो घर को बेच कर जाने का फैसला कर लिया है और ये कबर अनंतर गहना को जैसे ही पता चलेगी और गहना शॉक्ट रह जाएंगे लेकिन गहना एक प्लानिंग बनाती है और इसी में फसने वाली है कनक ये पट्टी तो अपने नाम हो जाएगी और गहना बहुत बूरी तरह से यहाँ पर कनक की हार होने वाली हैं पूरे नोटों के बंडल देखकर कनक बहुत जादा शब्ड रह जाती है और काफी खुश हो जाती है और कह देती कि ठीक है तुम यह घर खर रखू और मैं अपने यह लेकर निकल लेती हूँ तभी हुआ पर बहाँ एक जोड़दार थपड मारती है कि इतनी आसानी से कहां बहुरानी अब तो तुम यहाँ पर इसी घर में रहो और हमारी नोकरानी बन कर रहो पूरे पैसे भी इसके रखली होंगे और उसके बाद बाह उसको मज़ेदार सबक सिखाने वाली है और इसके बाद उसको जोड़दार थपड़ तो पड़ेगा ही और उसके बाद ने यहाँ पर बाहु उसे घर से धखके देकर बाहर निकालने का फैसला कर लेती है लेकिन करनक काहां इसमेंड इतने आसानी से नहीं जाने देगा और कहेगा कि अभी तो अब गहना उस कनक को अपने जाल में फसाती हो और ये घर बापुजी और बागे नाम करवाती है तो पूरा इंट्रेस्टिंग ड्रामा शुरू हो चुका है और इसी ट्रामे में फसकर कनक सब कुछ खोद देने वाल है और ओवर कॉन्फिडेंस के चक्कर में वो इन पेपर्स पर भी साइन कर देगी और घर बीचाएगा और पैसे भी नहीं मिलने वाल है यानि जैसे को तेसा हो जाएगा और कनक एक बार फिर से कंगाल हो जाएगी और एक बार फिर से वो इनी घरवालों के सारे जीने की कोशिश करने वाली है